बिग बॉस सीजन 17 के ओपनिंग वोटिंग ट्रेंड में नील के लिए आईशा सिंग ने बोली एक बड़ी बात नील को दिया ये बड़ा तौफा आभी शेक और नील ने मारी बाजी क्या रिंकू या आईशा का होगा एविक्शन मिडनाइट एविक्शन से पहले आई ये ब बड़ी खबर तो इस वीडियो के साथ आप भी बने रही है अन्त तक बिग बॉस के घर में हो चुके हैं चार कंटेश्टेंट नॉमिनेट और इन चार कंटेश्टेंट में से कोई एक कंटेश्टेंट इस वीकेंड घर से बाहर जाने वाला है जिसमें आईशा खान और मुनवर को छोड़ कर उनका रिलेशन किसी के साथ भी नहीं दिखता है और मुनवर की जनता को अगर आप छोड़ दो तो आईशा के पास खुद का कोई वजूद ही नहीं है तो आईशा जो है वो तीसरे पोजिशन पर है और नमबर दो की पोजिशन पर आ चुके हैं नील बट नील बट को इवन आईशा सिंग के भी फैंस का बड़ा सपोर्ट मिल रहा है गुमे किसी के प्यार में शो से जो पॉपलरिटी नील बट को मिली है वो बिलकुल नेक्स्ट लेवल है नील बट के पास एक अपना स्टार्डम है एक अपना फैंडम है और इस वज़े से जो है इस रैंकिंग में टॉप टू पर है और नमबर वन पर अभिशेक कुमार अभिशेक को जस तरीके से इस सीजन में डिफेम किया गया है चाहे वो ईशा के तरप से किया गया हो घर में बहुत सारे लोगों ने अभिशेक को लेकर कई सारे सवाल जवाब किये कई बार अ अभिशेक को सबसे ज़ादा वोटिंग मिल रहा है इवन अभिशेक की एक अच्छी फैन फॉलोविंग भी है उडारियां शो से लोग अभिशेक को जानते हैं और अभिशेक की गेम को पसंद भी कर रहे हैं ऐसे मैं अब नील भट को लेकर आईशा सिंग ने कहा है कि मैं पू आईशा ने हमेशा ही नील को सपोर्ट किया है इवन शो के अंदर हो या फिर शो के बाहर एश्वरा शर्मा के ही चलते आईशा ने हमेशा से चु क्पपी साद रखी थी लेकिन अब आईशा के सपोर्ट के बाद नील भट पो और भी दीजी से वोट रहा है और आने वाले दिनों में वोटिंग रेंग पर अगर नील भट नमबर वन पर आ जाए तो आप शौक मत होना क्योंकि अगर आईशा सिंग का सपोर्ट है तो जाहिर सी बात है आईशा सिंग के पाथ बड़ा फैन फॉल्लवर है नील भट से भी जादा फैन फॉल्लविंग है आईशा की और और नील को लोग ऑन स्क्रीन देखना भी बहुत पसंद करते है तो अगर आईशा सिंग के वोट मिलता है तो जाहिर सी बात है नील भट तॉप पर आ जाएंगी आप बताना कमेंट बॉक्स में आपका क्या है उपीनियन इस वोटिंग ट्रेंड में आपको क्या लगता है घर से बेघर लेट मी नो इन दे कमेंट बॉक्स और इसी तरीके की वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीचे